चाय पीने के बाद कुछ ऐसी चीज़ जिसे भूल कर भी आपको नहीं खाना चाहिए या फिर नहीं पीना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो यह आपके लिए खतरा साबित हो सकता है। आखिर वह कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपको चाय पीने के तुरंत बाद नहीं खाना चाहिए, नहीं पीना चाहिए? चलिए आपको इस वीडियो में आगे बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों बताते हैं पानी के बारे में। चाय पीने के बाद कभी भी आपको पानी नहीं पीना चाहिए, ये आपके लिए खतरा बन सकता है। चाय के तुरंत बाद पानी पीने से नाक से खून निकल सकता है, आपके दांतों में सिहरन भी होने लगती है और दांत कमज़ोर पड़ जाते हैं। इसलिए कभी भी ठंडा और गर्म चीज़ एक साथ नहीं खाना चाहिए, न ही पीना चाहिए। मछली, दूध की चाय पीने के बाद मछली कभी नहीं खानी चाहिए। दरअसल मछली खाने के बाद दूध या फिर दूध से बनी कोई भी चीज़ खाने से चेहरे पर सफ़ेद दाग होने का खतरा रहता है, साथ ही उल्टी और एसिडिटी होने की खतरा बढ़ जाती है। इसलिए जीवन में कभी भी दूध वाली चीज़ों के साथ मछली नहीं खाना चाहिए। नमक और तिल, अगर किसी भी चीज़ में नमक और तिल डालकर बनाया गया हो तो हमेशा याद रखें कि आपको दो से तीन घंटे बाद ही दूध या दूध से बनी कोई चीज़ का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप ये गलती करते हैं तो आपकी स्किन से जुड़ी कई प्रकार की समस्याएं खड़ी हो सकती है। फल, दूध की चाय या दूध से बनी कोई भी चीज़ पीने या खाने के बाद फल आपको कभी भी नहीं खाना चाहिए। ऐसा करने से पाचन खराब हो सकता है, साथ ही एलर्जी की समस्या भी उत्पन्न हो सकती है। मूली, दोस्तों दूध से बनी कोई भी चीज़ खाने के बाद आपको मूली नहीं खाना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये जहर भी बन सकता है और त्वचा रोग का खतरा बढ़ सकता है। इसलिए दूध और मूली खाने का अंतराल
कम से कम दो घंटे का होना चाहिए। साथ ही दोस्तों, दूध के साथ या फिर दूध से बनी किसी भी चीज़ का सेवन दाल के साथ नहीं करना चाहिए।
ऐसा करने से हार्ट अटैक का खतरा बढ़ जाता है। इसके सेवन में भी दो से तीन घंटे का अंतराल होना जरूरी है। तो दोस्तों आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ दोस्तों आप लोगों से अनुरोध करना चाहते हैं कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और घंटा बटन को भी दबा दें। धन्यवाद।